दोस्तों, ये बात है करीब 1920 की, जब अलवर के महाराज जय सिंह लंदन में एक आम ज़िंदगी बिता रहे थे। एक दिन वो रोड पे टहल ही रहे थे, तभी उनकी नज़र Rolls Royce के एक शोरूम पे जा पहुँची। कहा जाता है कि महाराज महँगी गाड़ियों के काफ़ी शौकीन हुआ करते थे। उस वक्त महाराज ने काफ़ी साधारण कपड़े पहने हुए थे, लेकिन गाड़ी खरीदने की उतावलेपन में वो उन्हीं कपड़ों के साथ शोरूम के अंदर चले गए। उन्हें साधारण कपड़ों में देखकर वहाँ के सेल्समैन ने उन्हें गाड़ी दिखाने से इनकार कर दिया, लेकिन महाराज ने अपने गुस्से को उस वक्त कंट्रोल किया और चुपचाप वहाँ से चले गए। शाम को उन्होंने शोरूम के मालिक को यह खबर भिजवाई कि अलवर के महाराज Rolls Royce देखने के लिए उनके शोरूम आ रहे हैं। वहाँ पहुंचकर उन्होंने सात Rolls Royce इन कैश खरीद ली। शोरूम का मालिक बहुत खुश हो गया, लेकिन महाराज का असली खेल अभी शुरू हुआ था। भारत पहुंचकर महाराज इन सारी गाड़ियों को कचरे की ट्रक की तरह इस्तेमाल करने लगे। Rolls Royce की इतनी भयानक बेइज्जती जंगल की आग की तरह फैल गई। अंत में Rolls Royce के ओनर्स महाराज के घर गए और उनसे माफी मांगी। Rolls Royce ने महाराज को खुश करने के लिए छह और गाड़ियां भी गिफ्ट की।